कुरोना वारेश से बचने के लिए भागलपूर में भी लोगडाउन किया गया है और इसके लिए लगातार भागलपूर पुलीस द्वारा माइकिंग के जरिये सहर वासियों से अपिल की जारी है कि वे अपने घरों में रहें और लोगडाउन के साथ सोशल डिस्टेंसिंग क अनुपालन करें लेकिन इसका खासा असर लोगों पर नहीं पड़ रहा है शुक्रवार को भागलपूर पुलीस ने लोगडाउन में दूसरी बार फ्लेगमार्च किया जो सहर के कोतवाली थाना से निकल कर अतिस संबेदन सिल्चेत्र ततारपूर और नातनगर भी गई इस से रविंद कुमार के साथ राज कुमार की रिपूर्ट आज जो कुरोना वाइरस लोगडाउन हुआ है उसमें पूरे भागलपूर जिले में भागलपूर शहर में भी लोगडाउन कराए गया है और इसमें अधिक्तम तो जो दिन हैं वो करीब 17-17 दिन गुज़र चुके ह करते हैं पूरे शहरी शेतर से के जो मुख्य शेतर हैं वहां से गुजरेंगा जिसमें खलिफाबाग चौक होते हुए शेशन चौक होते हुए उसमें जो कोते हुए ततार्पु चौक से लेकर के नातनगर चौक से लेकर के तिलका माजी चौक तक यह सभी छेत्र में भूमेगा और साथी साथ सभी छेत्र में माइपिंग वगड़ा भी की जाएगी ताकि लोग लॉकडाउन की नियमों का स्वतापाल परन्तु आज फिर से यह इसमें पिया जा रहा है ताकि सभी लोगों को इसके संबंध में इसकी गंभीरता को संबंध में सभी लोगों को बताये जा सके अभी भी काफी गंभीर समस्या है दिन प्रतिदिर्न पूरे भारत में और बिहार में भी इसके जो केसेज हैं वो बलते जा रहे हैं तो यह जो लोगडाउन है वो सभी जनता की सुरक्षा के लिए है तो लोग अपनी सुरक्षा के लिए और अपने समाज की सुरक्षा के लिए स्वेम लोगडाउन करें और अगर वो नहीं चलते हैं तो पुलिस के द्वारा जो विडिस समझ करवाई है वो की लिए नमारक भागलपूर के वीडियोज देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकिसन पाने के लिए वेल आइकन को प्रेस करें